Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Record. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले हैं 28 सितंबर 2018 के current affairs के ऊपर। फ्रेंड्स, हम लोग current affairs पर इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो current affairs का वेटेज है वो 10 से 15 क्वेश्चन हर एग्जाम की शिफ्ट में current affairs से पूछा ही जाता है। और अब हमारे एग्जाम में जो current affairs का वेटेज है फ्रेंड्स वो बढ़ता ही जा रहा है, इसलिए हम daily current affairs पर डिस्कस कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। और फ्रेंड्स, डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे दी है, आप टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए, वहां पर आपको सारी पीडीएफ अवेलेबल मिल जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे current affairs के ऊपर 28 सितंबर 2018 के। लास्ट वीडियो में हमने क्विज के क्वेश्चन को देखा था, उसका आंसर हमें आज डिस्कस करना था। तो क्विज का क्वेश्चन था, हाल ही में भारत हेग में प्रतिष्ठित शांति पैलेस से गांधी मार्च आयोजित करेगा, हेग किस देश से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number D, Netherlands. Netherlands इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स में सही आंसर किया है। भारत नीदरलैंड्स में हेग में प्रतिष्ठित शांति पैलेस से गांधी मार्च आयोजित करेगा। गांधी मार्च सभी देशों के व्यक्तियों और विभिन्न देशों के लगभग 20 राजदूतों की भागीदारी देखेगा। शांति पैलेस परिसर में भारतीय डाक विभाग द्वारा विशेष स्मारक टिकट जारी किए जाएंगे। तो ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आपको याद रखना है। एक बार और मैं बता देता हूँ, भारत नीदरलैंड्स में हेग में प्रतिष्ठित शांति पैलेस से गांधी मार्च आयोजित करेगा। गांधी मार्च सभी देशों के व्यक्तियों और विभिन्न देशों के लगभग 20 राजदूतों की भागीदारी देखेगा। शांति पैलेस परिसर में भारतीय डाक विभाग द्वारा विशेष स्मारक टिकट जारी किए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर नीदरलैंड्स है, तो नीदरलैंड्स का हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। नीदरलैंड की जो कैपिटल है वो है एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की जो करेंसी है वो है यूरो और नीदरलैंड के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो है मार्क रूटे। तो इतने पॉइंट आपको नीदरलैंड से भी याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। फर्स्ट पॉइंट है, हाल ही में दूसरी वैश्विक नवीनीकरणीय ऊर्जा निवेश बैठक और एक्सपो री इन्वेस्ट 2018 कहाँ आयोजित की जाएगी? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number A, New Delhi. New Delhi इसका राइट आंसर हो जाएगा। नई दिल्ली इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरी वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा निवेश बैठक और एक्सपो री इन्वेस्ट 2018 नई दिल्ली में 2 से 5 अक्टूबर 2018 तक आयोजित की जाएगी। कब से कब तक? 2 से 5 अक्टूबर 2018 तक आयोजित की जाएगी। री इन्वेस्ट नवीनीकरण के विकास और तैनाती के लिए रणनीतियों की खोज के लिए एक वैश्विक मंच है। दूसरे री इन्वेस्ट में नवीनीकरण, स्वच्छ तकनीक और भावी ऊर्जा विकल्पों पर नवीनीकरण संबंधित निर्माताओं का एक एक्सपो 3 दिवसीय सम्मेलन शामिल होगा। तो ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आपको याद रखना है। अब फ्रेंड्स, इसका आंसर न्यू दिल्ली है, तो दिल्ली के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। दिल्ली के जो सीएम है वो है अरविंद केजरीवाल।
दिल्ली के जो गवर्नर हैं वो हैं अनिल बाइजाल। और malaria research centre, Indian Council of Medical Research, All India Institute of Medical Sciences, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, ये सब कहाँ है? ये सब न्यू दिल्ली में। तो इतने पॉइंट आपको दिल्ली से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किसने MSME ऋण क्षेत्र में एक परिवर्तनीय पहल के रूप में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number A, Arun Jaitley इसका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री अरुण जेटली ने MSME ऋण क्षेत्र में एक परिवर्तनीय पहल के रूप में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। वेब पोर्टल www.psbloansin59minutes.com, एक बार और रिपीट करता हूँ, www.psbloansin59minutes.com। 1 करोड़ रुपए तक के MSME ऋण के लिए सिडबी और 5 PSB से 59 मिनट के भीतर सैद्धांतिक मंजूरी दिला सकता है। सिडबी और 5 PSB SBI, Bank of Baroda, PNB, Vijaya और इंडियन बैंक के साथ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतने पॉइंट आपको इस पॉइंट से याद रखने। वेब पोर्टल आपको याद रखना है www.psbloansin59minutes.com। एक बार और मैं रिपीट कर देता हूँ, केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री अरुण जेटली ने MSME ऋण क्षेत्र में एक परिवर्तनीय पहल के रूप में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। वेब पोर्टल www.psbloansin59minutes.com 1 crore रुपए तक के MSME ऋण के लिए सिडबी और 5 PSB से 59 मिनट के भीतर सैद्धांतिक मंजूरी दिला सकता है। बहुमत हिस्सेदारी सिडबी और 5 PSB SBI, Bank of Baroda, PNB, Vijaya bank और इंडियन बैंक के साथ है। तो इतने पॉइंट आपको इस पॉइंट से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किसने एडोब सिस्टम और सेप ने डेटा के एक एकीकृत दृश्य की पेशकश करने के लिए गठबंधन बनाया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C, Microsoft. Microsoft इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट एडोब सिस्टम और सेप ने अपने संबंधित अंतिम उपभोक्ता पर डेटा के एक एकीकृत दृश्य की पेशकश करने के लिए गठबंधन बनाया है। भागीदारों ने फ्लोरिडा में एक माइक्रोसॉफ्ट सम्मेलन में ओपन डेटा पहल की घोषणा की है और यह पहल एक सामान्य मोड के माध्यम से इनके प्लेटफॉर्मों जैसे Adobe Experience Cloud, Microsoft Dynamics 365 और सेप C4HANA के बीच पारस्परिकता और डेटा के लेन देन को बढ़ाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर माइक्रोसॉफ्ट है, तो माइक्रोसॉफ्ट के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं।
माइक्रोसॉफ्ट की जो स्थापना हुई है वो ये 4 अप्रैल 1975 को। माइक्रोसॉफ्ट के जो फाउंडर हैं वो हैं बिल गेट्स और पॉल एलन। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है रेडमोंड, वॉशिंगटन, USA में। और इसके जो CEO हैं वो हैं सत्य नडेला। इतने पॉइंट आपको माइक्रोसॉफ्ट से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किसने केंद्रीकृत सूचना और प्रबंधन प्रणाली के कार्यान्वयन के लिए 5 IT फर्मों को सूचीबद्ध किया है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number C, RBI। RBI इसका राइट आंसर हो जाएगा। RBI ने डेटा संग्रह और सत्यापन के लिए केंद्रीकृत सूचना और प्रबंधन प्रणाली के कार्यान्वयन के लिए 5 IT फर्मों को सूचीबद्ध किया है। तो 5 IT कौन कौन से हैं? वो है Capgemini Technology Services India, IBM India, Infosys, Larsen and Toubro Infotech और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। एक बार और रिपीट करता हूँ, Capgemini Technology Services India, IBM India, Infosys, Larsen and Toubro Infotech और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। अब फ्रेंड्स, इसका आंसर RBI है। तो RBI के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। RBI की जो स्थापना हुई है वो ये 1 अप्रैल 1935 को। RBI का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। RBI के जो फाउंडर है वो है ब्रिटिश राज और RBI के जो गवर्नर है वो है उर्जित पटेल। तो इतने पॉइंट आपको RBI से भी याद रखने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में रक्षा अधिग्रहण परिषद ने सेना के T-72 टैंकों के लिए कितने इंजनों की खरीद को मंजूरी दी है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1000। 1000 इसका राइट आंसर हो जाएगा। रक्षा अधिग्रहण परिषद ने सेना के T-72 टैंकों के लिए 1000 इंजनों की खरीद को मंजूरी दी है। इंजन T-72 टैंकों की गतिशीलता, दक्षता और त्वरण को बढ़ाएंगे, जिससे उन्हें युद्ध के मैदान में और अधिक प्रभावी बनाया जा सकेगा। और फ्रेंड्स, ये जो टैंक्स है वो रूस में विकसित किया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अब रूस में किया जाता है तो रूस के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। रूस की जो कैपिटल है वो है मॉस्को। रूस की जो करेंसी है वो है रशियन रूबल। रूस के जो प्रेसिडेंट है वो है व्लादिमीर पुतिन। तो इतने पॉइंट आपको रूस से भी याद रखने हैं। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में भारत और किस देश ने द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने के लिए सहमति जताई है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number C, Oman. Oman इसका राइट आंसर हो जाएगा। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण के निमंत्रण पर ओमान के सल्तनत की रक्षा मामलों के लिए जिम्मेदार मंत्री सैयद बद्र सऊद हरीब अल बसैदी भारत की आधिकारिक यात्रा पर हैं। ओमानी मंत्री ने दक्षिण ब्लॉक में रक्षा मंत्री से मुलाकात की और रक्षा संबंधी मुद्दों से संबंधित दोनों देशों के बीच समझौते के कई सक्षम समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। ओमान इसका आंसर है। तो ओमान के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। ओमान की जो कैपिटल है वो है मस्कट।
ओमान की जो करेंसी है वो है ओमानी रियल। और ओमान के जो सुल्तान है वो है काबूस बिन सैयद अल सैयद। तो इतने पॉइंट आपको ओमान से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किस देश को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से 57.1 बिलियन डॉलर, तो ये आपको डेटा याद रखना है, 57.1 बिलियन डॉलर प्राप्त हुए हैं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number B, Argentina. Argentina इसका राइट आंसर हो जाएगा। अर्जेंटीना को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF से 57.1 बिलियन डॉलर प्राप्त हुए हैं, जो वैश्विक निकाय से अब तक का सबसे बड़ा ऋण पैकेज है और जिसका उद्देश्य जो है वो है देश की संघर्षशील अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आपको याद रखना है। एक बार और मैं बता देता हूँ, अर्जेंटीना को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF से 57.1 बिलियन प्राप्त हुए हैं, जो वैश्विक निकाय से अब तक का सबसे बड़ा ऋण पैकेज है, जिसका उद्देश्य है देश की संघर्षशील अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना है। अब फ्रेंड्स यहाँ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की बात हो रही है और अर्जेंटीना दोनों की बात हो रही है, तो दोनों के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे IMF के बारे में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में। इसकी जो स्थापना हुई है वो ये 27 दिसंबर 1945 को। उसका जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन DC US में, और मेंबरशिप जो है वो है 189 कंट्रीज, और इसके जो CEO हैं वो है क्रिस्टाइन लेगराडे। तो इतने पॉइंट आपको IMF से भी याद रखने। अब फ्रेंड्स इसका आंसर अर्जेंटीना था, तो अर्जेंटीना के भी हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। अर्जेंटीना की जो कैपिटल है वो है ब्यूनोस एरेस। अर्जेंटीना की जो करेंसी है वो है अर्जेंटाइन पेसो, और अर्जेंटीना के जो प्रेसिडेंट है वो है मॉरिसियो मैक्री। तो इतने पॉइंट आपको अर्जेंटीना से भी याद रखने। चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 27 सितंबर। 27 सितंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है और इस साल का जो विषय है वो है tourism and the digital transformation. ये आपको याद रखना है। इस साल के विश्व पर्यटन दिवस का जो विषय है वो है tourism and the digital transformation. ठीक है फ्रेंड्स, एक बार और रिपीट कर देता हूँ, 27 सितंबर को वैश्विक स्तर पर विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है और इस साल के विश्व पर्यटन दिवस का जो विषय है वो है tourism and the digital transformation. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में कौन सा भारतीय राज्य 2 अक्टूबर को पेंशन योजना शुरू करेगा? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number D, Assam. Assam इसका राइट आंसर हो जाएगा।
मुख्यमंत्री सर्बानंदा सोनोवाल की उपस्थिति में गुवाहाटी में आयोजित एक राज्य कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है कि असम सरकार 2 अक्टूबर महात्मा गांधी की जयंती के मौके पर राज्य में सार्वभौमिक पेंशन योजना शुरू करेगी। अब फ्रेंड्स इसका आंसर असम है, तो असम के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। असम की जो कैपिटल है वो है दिसपुर। असम के जो सीएम है वो है सर्बानंदा सोनोवाल और असम के जो गवर्नर है वो है जगदीश मुखी। तो इतने पॉइंट आपको असम से याद रखने हैं। चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number A, Narendra Modi. Narendra Modi इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नेतृत्व के लिए और 2022 तक प्लास्टिक के एकल उपयोग को खत्म करने की प्रतिज्ञा के लिए उन्हें संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान से सम्मानित किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रोन और नरेंद्र मोदी को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को बढ़ावा देने और पर्यावरणीय कार्रवाई पर सहयोग के स्तर के नए क्षेत्रों को बढ़ावा देने के लिए उनके अग्रणी काम के लिए पॉलिसी लीडरशिप श्रेणी में संयुक्त रूप से सम्मानित किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूएन की बात हो रही है, तो यूएन के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशंस, संयुक्त राष्ट्र की जो स्थापना हुई है वो ये 24 अक्टूबर 1945 को। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है New York city, New York US में। और इसके जो सेक्रेटरी जनरल है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके जो सेक्रेटरी जनरल है वो है एंटोनियो ग्यूटेरस। तो इतने पॉइंट आपको संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, जितने भी पॉइंट्स हमने आज डिस्कस किए हैं एक बार हम उन पॉइंट्स को रिवाइज कर लेते हैं, एक बार हम उन पॉइंट्स का एनालिसिस कर लेते हैं। फ्रेंड्स अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करें। फ्रेंड्स मैं डेली कहता हूं आप मॉर्निंग में इस वीडियो को एक बार देख लें, जितने भी पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है फ्रेंड्स, और रात में आप उनका एनालिसिस करें तो उससे आपको पता चल जाएगा कि जो क्वेश्चन आपको नहीं याद हुए हैं वो आपको एनालिसिस में याद हो जाएंगे और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का एनालिसिस। फर्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में दूसरी वैश्विक नवीनीकरणीय ऊर्जा निवेश बैठक और एक्सपो री इन्वेस्ट 2018 कहाँ आयोजित की जाएगी? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number A, New Delhi. New Delhi इसका राइट आंसर हो जाएगा, नई दिल्ली इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरी वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा निवेश बैठक और एक्सपो री इन्वेस्ट 2018 नई दिल्ली में 2 से 5 अक्टूबर 2018 तक आयोजित की जाएगी। कब से कब तक?
2 से 5 अक्टूबर 2018 तक आयोजित की जाएगी। री इन्वेस्ट नवीनीकरण के विकास और तैनाती के लिए रणनीतियों की खोज के लिए एक वैश्विक मंच है। दूसरे री इन्वेस्ट में नवीनीकरण, स्वच्छ तकनीक और भावी ऊर्जा विकल्पों पर नवीनीकरण संबंधित निर्माताओं का एक एक्सपो 3 दिवसीय सम्मेलन शामिल होगा। तो ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आपको याद रखना है। अब फ्रेंड्स इसका आंसर न्यू दिल्ली है, तो दिल्ली के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। दिल्ली के जो सीएम है वो है अरविंद केजरीवाल। दिल्ली के जो गवर्नर है वो है अनिल बाइजाल। और malaria research centre, Indian council of medical research, All India Institute of Medical Sciences, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, ये सब कहाँ है? ये सब न्यू दिल्ली में। तो इतने पॉइंट आपको दिल्ली से याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में किसने MSME ऋण क्षेत्र में एक परिवर्तनीय पहल के रूप में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number A, Arun Jaitley इसका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री अरुण जेटली ने MSME ऋण क्षेत्र में एक परिवर्तनीय पहल के रूप में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। वेब पोर्टल www.psbloansin59minutes.com, एक बार और रिपीट करता हूँ, www.psbloansin59minutes.com। 1 crore रुपए तक के MSME ऋण के लिए सिडबी और 5 PSB से 59 मिनट के भीतर सैद्धांतिक मंजूरी दिला सकता है। सिडबी और 5 PSB SBI, bank of Baroda, PNB, Vijaya और इंडियन बैंक के साथ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतने पॉइंट आपको इस पॉइंट से याद रखने। वेब पोर्टल आपको याद रखना है www.psbloansin59minutes.com। एक बार और मैं रिपीट कर देता हूँ, केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री अरुण जेटली ने MSME ऋण क्षेत्र में एक परिवर्तनीय पहल के रूप में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। वेब पोर्टल www.psbloansin59minutes.com 1 crore रुपए तक के MSME ऋण के लिए सिडबी और 5 PSB से 59 मिनट के भीतर सैद्धांतिक मंजूरी दिला सकता है। बहुमत हिस्सेदारी सिडबी और 5 PSB SBI, bank of Baroda, PNB, Vijaya bank और इंडियन बैंक के साथ है। तो इतने पॉइंट आपको इस पॉइंट से याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में किसने एडोब सिस्टम और सेप ने डेटा के एक एकीकृत दृश्य की पेशकश करने के लिए गठबंधन बनाया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, माइक्रोसॉफ्ट।
माइक्रोसॉफ्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट, एडोब सिस्टम और सेप ने अपने संबंधित अंतिम उपभोक्ता पर डेटा के एक एकीकृत दृश्य की पेशकश करने के लिए गठबंधन बनाया है। भागीदारों ने फ्लोरिडा में एक माइक्रोसॉफ्ट सम्मेलन में ओपन डेटा पहल की घोषणा की है और यह पहल एक सामान्य मोड के माध्यम से इनके प्लेटफॉर्मों जैसे Adobe Experience Cloud, Microsoft Dynamics 365 और सेप C4HANA के बीच पारस्परिकता और डेटा के लेन देन को बढ़ाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर माइक्रोसॉफ्ट है, तो माइक्रोसॉफ्ट के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट की जो स्थापना हुई है वो ये 4 अप्रैल 1975 को। माइक्रोसॉफ्ट के जो फाउंडर हैं वो हैं बिल गेट्स और पॉल एलन, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है रेडमोंड, वॉशिंगटन, USA में। और इसके जो CEO हैं वो हैं सत्य नडेला। इतने पॉइंट आपको माइक्रोसॉफ्ट से याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में किसने केंद्रीकृत सूचना और प्रबंधन प्रणाली के कार्यान्वयन के लिए 5 IT फर्मों को सूचीबद्ध किया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C, RBI। RBI इसका राइट आंसर हो जाएगा। RBI ने डेटा संग्रह और सत्यापन के लिए केंद्रीकृत सूचना और प्रबंधन प्रणाली के कार्यान्वयन के लिए 5 IT फर्मों को सूचीबद्ध किया है। तो 5 IT कौन कौन से हैं? वो है Capgemini Technology Services India, IBM India, Infosys, Larsen and Toubro Infotech और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। एक बार और रिपीट करता हूँ, Capgemini Technology Services India, IBM India, Infosys, Larsen and Toubro Infotech और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। अब फ्रेंड्स इसका आंसर RBI है, तो RBI के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। RBI की जो स्थापना हुई है वो ये 1 अप्रैल 1935 को। RBI का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। RBI के जो फाउंडर है वो है ब्रिटिश राज और RBI के जो गवर्नर है वो है उर्जित पटेल। तो इतने पॉइंट आपको RBI से भी याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में रक्षा अधिग्रहण परिषद ने सेना के T-72 टैंकों के लिए कितने इंजनों की खरीद को मंजूरी दी है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1000। 1000 इसका राइट आंसर हो जाएगा। रक्षा अधिग्रहण परिषद ने सेना के T-72 टैंकों के लिए 1000 इंजनों की खरीद को मंजूरी दी है। इंजन T-72 टैंकों की गतिशीलता, दक्षता और त्वरण को बढ़ाएंगे, जिससे उन्हें युद्ध के मैदान में और अधिक प्रभावी बनाया जा सकेगा। और फ्रेंड्स ये जो टैंक्स है वो रूस में विकसित किया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अब रूस में किया जाता है तो रूस के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। रूस की जो कैपिटल है वो है मॉस्को। रूस की जो करेंसी है वो है रशियन रूबल।
रूस के जो प्रेसिडेंट है वो है व्लादिमीर पुतिन। तो इतने पॉइंट आपको रूस से भी याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में भारत और किस देश ने द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने के लिए सहमति जताई है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C Oman. Oman इसका राइट आंसर हो जाएगा। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण के निमंत्रण पर ओमान के सल्तनत की रक्षा मामलों के लिए जिम्मेदार मंत्री सैयद बद्र सऊद हरीब अल बसेदी भारत की आधिकारिक यात्रा पर हैं। ओमानी मंत्री ने दक्षिण ब्लॉक में रक्षा मंत्री से मुलाकात की और रक्षा संबंधी मुद्दों से संबंधित दोनों देशों के बीच समझौते के कई सक्षम समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। ओमान इसका आंसर है। तो ओमान के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। ओमान की जो कैपिटल है वो है मस्कट। ओमान की जो करेंसी है वो है ओमानी रियल। और ओमान के जो सुल्तान है वो है काबूस बिन सैयद अल सैयद। तो इतने पॉइंट आपको ओमान से याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में किस देश को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से 57.1 बिलियन डॉलर, तो ये आपको डेटा याद रखना है, 57.1 बिलियन डॉलर प्राप्त हुए हैं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number B Argentina. Argentina इसका राइट आंसर हो जाएगा। अर्जेंटीना को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF से 57.1 बिलियन डॉलर प्राप्त हुए हैं, जो वैश्विक निकाय से अब तक का सबसे बड़ा ऋण पैकेज है और जिसका उद्देश्य जो है वो है देश की संघर्षशील अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आपको याद रखना है। एक बार और मैं बता देता हूँ, अर्जेंटीना को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF से 57.1 बिलियन प्राप्त हुए हैं, जो वैश्विक निकाय से अब तक का सबसे बड़ा ऋण पैकेज है, जिसका उद्देश्य है देश की संघर्षशील अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना है। अब फ्रेंड्स यहाँ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की बात हो रही है और अर्जेंटीना दोनों की बात हो रही है, तो दोनों के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे IMF के बारे में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में। इसकी जो स्थापना हुई है वो ये 27 दिसंबर 1945 को। उसका जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन DC US में, और मेंबरशिप जो है वो है 189 कंट्रीज, और इसके जो CEO हैं वो है क्रिस्टाइन लेगराडे। तो इतने पॉइंट आपको IMF से भी याद रखने। अब फ्रेंड्स इसका आंसर अर्जेंटीना था, तो अर्जेंटीना के भी हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। अर्जेंटीना की जो कैपिटल है वो है ब्यूनोस एरेस। अर्जेंटीना की जो करेंसी है वो है अर्जेंटाइन पेसो, और अर्जेंटीना के जो प्रेसिडेंट है वो है मॉरिसियो मैक्री। तो इतने पॉइंट आपको अर्जेंटीना से भी याद रखने। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 27 सितंबर। 27 सितंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है और इस साल का जो विषय है वो है tourism and the digital transformation, ये आपको याद रखना है।
इस साल के विश्व पर्यटन दिवस का जो विषय है वो है tourism and the digital transformation. ठीक है फ्रेंड्स, एक बार और रिपीट कर देता हूँ, 27 सितंबर को वैश्विक स्तर पर विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है और इस साल के विश्व पर्यटन दिवस का जो विषय है वो है tourism and the digital transformation. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में कौन सा भारतीय राज्य 2 अक्टूबर को पेंशन योजना शुरू करेगा? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number D, Assam. Assam इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुख्यमंत्री सर्बानंदा सोनोवाल की उपस्थिति में गुवाहाटी में आयोजित एक राज्य कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है कि असम सरकार 2 अक्टूबर महात्मा गांधी की जयंती के मौके पर राज्य में सार्वभौमिक पेंशन योजना शुरू करेगी। अब फ्रेंड्स इसका आंसर असम है, तो असम के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। असम की जो कैपिटल है वो है दिसपुर। असम के जो सीएम है वो है सर्बानंदा सोनोवाल और असम के जो गवर्नर है वो है जगदीश मुखी। तो इतने पॉइंट आपको असम से याद रखने हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number A, Narendra Modi. Narendra Modi इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नेतृत्व के लिए और 2022 तक प्लास्टिक के एकल उपयोग को खत्म करने की प्रतिज्ञा के लिए उन्हें संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान से सम्मानित किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रोन और नरेंद्र मोदी को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को बढ़ावा देने और पर्यावरणीय कार्रवाई पर सहयोग के स्तर के नए क्षेत्रों को बढ़ावा देने के लिए उनके अग्रणी काम के लिए पॉलिसी लीडरशिप श्रेणी में संयुक्त रूप से सम्मानित किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूएन की बात हो रही है, तो यूएन के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशंस, संयुक्त राष्ट्र की जो स्थापना हुई है वो ये 24 अक्टूबर 1945 को। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है New York city, New York US में। और इसके जो सेक्रेटरी जनरल है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके जो सेक्रेटरी जनरल है वो है एंटोनियो ग्यूटेरस। तो इतने पॉइंट आपको संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन से याद रखने। आज का जो क्विज का क्वेश्चन है वो है, हाल ही में एशियाई विकास बैंक तमिलनाडु के कई शहरों में जलवायु सुरक्षित संरचना के लिए कितना ऋण प्रदान करेगा? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इस क्विज के क्वेश्चन के आंसर को डिस्कस करेंगे। I hope friends आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। फ्रेंड्स हम daily current affairs पर डिस्कस कर रहे हैं और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you friends for watching, have a nice day, thank you.